नमस्कार, मैं ranjeet jha और आप देख रहे हैं Beforeprint dot in. Bihar विधानसभा के चुनाव 2020 में होने हैं, 2020 आखिर आखिर में होंगे, लेकिन इससे पहले ही बिहार के सियासतदानों की तैयारियां शुरू हो गई हैं। कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा इसको लेकर बहस लगातार जारी है। महागठबंधन में क्या होगा इसके खींचतान तो लगातार चलते रहते हैं, लेकिन आज बात एनडीए की करेंगे कि एनडीए में क्या होने वाला है। एनडीए में जो महत्वपूर्ण भूमिका इन दिनों निभाते दिख रहे हैं बिहार में, वो हैं प्रशांत किशोर, चुनावी रणनीतिकार और jdu के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष। उनकी बातों में दम होता है। जब उन्होंने nitish kumar से मिलकर एनआरसी के मतलब को समझाया तो nitish kumar ने बिहार में एनआरसी लागू करने से मना तक कर दिया। तो समझिए कि अगर प्रशांत किशोर अब कुछ कहते हैं तो इसकी बातें दूर तक जाती हैं, क्योंकि अभी हाल में प्रशांत किशोर ने एक मीडिया चैनल से बातचीत के दौरान कई सारी ऐसी बातें कह दी हैं जिससे बिहार की सियासत खास करके एनडीए में उथल-पुथल मचने की संभावना बढ़ गई है। प्रशांत किशोर ने दरअसल कहा क्या है वो हम आपको बता देते हैं। बिहार में 243 विधानसभा की सीटें हैं और ये माना जा रहा था कि जैसे लोकसभा में 50-50 के फॉर्मूले पर jdu और भाजपा ने चुनाव लड़ा था, उसी हिसाब से विधानसभा में भी चुनाव लड़ा जाएगा, लेकिन ऐसा होता अब नहीं दिख रहा है, क्योंकि इस पर प्रशांत किशोर ने एक अलग सी राय रख दी है। प्रशांत किशोर ने कहा है कि 50-50 फॉर्मूले का सवाल ही पैदा नहीं होता है। उन्होंने कहा है जब jdu और भाजपा पहले भी जब साथ-साथ चुनाव बिहार विधानसभा में लड़ते थे तो उस वक्त का जो फार्मूला था, फार्मूला वही रहेगा। तो उस वक्त का फार्मूला 50-50 का नहीं होता था, यानी 101 पर भाजपा तो 140 के आसपास jdu जो है वो चुनाव लड़ा करता था। प्रशांत किशोर ने कहा इसी बेस पे चुनाव लड़ा जाएगा। उन्होंने कहा कि लोकसभा और विधानसभा में चुनाव का जो आधार होता है, सीटों का जो बेस होता है, वो डिफरेंट होता है। तो हम लोकसभा के हिसाब से विधानसभा की तैयारियां नहीं कर सकते हैं और उसी हिसाब से 50-50 फॉर्मूले को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। प्रशांत किशोर की बातों में अब दम तो रहता ही है, लेकिन जब यह बयान मीडिया में सुर्खियां बटोरेगा तो एनडीए में भाजपा की तरफ से हमला जरूर होगा, क्योंकि किसी न किसी उम्मीद से ही लोकसभा में 50-50 के आंकड़े तैयार किए गए थे। प्रशांत किशोर भले ही तर्क दे रहे हों, लेकिन इतना आसान नहीं होगा कि आप 50-50 के बातों से अलग हो जाए। यहाँ तो बिहार में जो एनडीए में भाजपा है, भाजपा तो कब से यह शोर मचाए हुए हैं कि nitish kumar को गद्दी ही छोड़ देना चाहिए। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या लगता है कि बीजेपी और jdu के बीच क्या 50-50 की बात से इतर कुछ बात हो सकती है क्या? nitish kumar सीएम भी बने और बात 50-50 की भी हो, सारी बातें एक साथ होती तो नहीं दिखती हैं, लेकिन प्रशांत किशोर ने जब कहा है तो इसके इफेक्ट्स और साइड इफेक्ट्स दोनों देखने को मिल सकते हैं। और हम मानते हैं कि एनडीए में गठबंधन जो है छोटा है, तीन ही लोग हैं, jdu, भाजपा और लोजपा। तो लोजपा के लिए क्या होगा? तो प्रशांत किशोर ने कहा कि भाजपा और jdu बैठक करने के बाद लोजपा के लिए रास्ता तय करेगा। लेकिन क्या लोजपा, रामविलास पासवान खैर अब राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं है, लेकिन जो चिराग पासवान है इस वक्त पूरे एक्शन में है। उनकी भूमिका अभी बहुत महत्वपूर्ण है और वो अपने रणनीति में कई सारी चीज़ों का अध्ययन करते हैं, फिर उस हिसाब से रास्ते तय करते हैं। तो वो भी अच्छी खासी सीटों की मांग करेंगे। तो ऐसे में 50-50 की बात और लोजपा को भी खुश करना, प्रशांत किशोर की बातों पर जाना, सब एक दूसरे को कंट्राडिक्ट कर रहा है, विरोधाभास है सब में। यह बातें समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि बिहार में एनडीए जो मजबूत तो जरूर है, लेकिन कभी-कभी nitish kumar के नाम पर जो है बगावत देखने को मिल जाता है। nitish kumar को कई लोग ऐसे एनडीए में, भाजपा में हैं जो मुख्यमंत्री के तौर पे अब नहीं देखना चाहते हैं, अब चाहते हैं कि बदलाव हो, भाजपा के हाथों में गद्दी जाए। लेकिन प्रशांत किशोर अगर जदयू के लिए चुनावी रणनीतिकार बनेंगे तो nitish kumar उनकी बात कितना मानेंगे? क्या बीजेपी की बात नहीं रखी जाएगी? यह बात समझने वाली है। जो हम एक बार 2015 के आंकड़े की हम बात कर लेते हैं। 2015 में एनडीए में जदयू नहीं था, उनके साथ रालोसपा, हम, इस तरह की पार्टियां उनके साथ थी, लोजपा। तो हुआ क्या था, नतीजा कुछ इस कदर आया था कि कांग्रेस को 27 सीटें मिल गई थी, बीजेपी को तिरपन, लोजपा को दो और हमको एक, ये हुआ था। जदयू को इकहत्तर सीटें और आरजेडी को 80 सीटें आई थी। ये आंकड़े उस, उस वक्त गए थे। लेकिन स्थितियां इस बार बदल गई, समीकरण बदल गए हैं। राजद के साथ बाकी दल तो हैं, लेकिन जदयू ने साथ छोड़ करके वापस भाजपा से हाथ मिला लिया है। और भाजपा से कुछ दल जो थे, जो हम थे, जो रालोसपा वाले थे, वो उधर चले गए। हमको मात्र एक सीटें मिली थी और इस बार इधर आए हैं, तो इनकी स्थितियां कुछ ठीक नहीं है। और जीतन राम मांझी विवादों में बने रहते हैं, सुर्खियों में रहते हैं, चर्चाओं में रहते हैं, लेकिन जो राजनीतिक धरातल की बात कर लें तो उसमें इनकी जो भूमिका है कल के शून्य के बराबर है, तो कोई गलत नहीं होगा। लेकिन इधर जो बात है जदयू की, जदयू जो इकहत्तर सीटें लेकर आई थी उपचुनाव के बाद कुछ कुछ सीट इधर उधर भी हुए हैं, इसमें कोई दो मत नहीं है। तो ये फॉर्मूला वहां पर लागू प्रशांत किशोर होने देंगे या नहीं होने देंगे, ये समझना जरूरी है कि 2020 के चुनाव में पहले से जो तय होता है वो जब चुनाव नजदीक आते हैं, जो मूड होता है, जो जनता का मूड देखा जाता है और जो विपक्ष में जो हलचल देखी जाती है, कई सारी बातों को समझते हुए सीट शेयरिंग की बातें तय की जाती है। सीट शेयरिंग को लेकर बवाल तो शुरू होगा ही, और जब भी सीट शेयरिंग की बात होती है तो महागठबंधन हो या एनडीए हो, किस किस तो होता ही है। लेकिन प्रशांत किशोर इन दिनों इतने एक्टिव हैं और इतनी बड़ी बड़ी बातें वो कह रहे हैं जिससे कहीं ना कहीं बीजेपी तिलमिलाई होगी। भले ही 2014 के किंग मेकर के रूप में प्रशांत किशोर को लोकसभा में जाना गया था कि नरेंद्र मोदी को जिताने में, अमित शाह को जिताने में उनकी भूमिका रही, लेकिन बाद में उनके रिश्ते वहां ठीक नहीं रहे थे, वो वहां से हट गए थे, nitish kumar ने उन्हें लपका। लेकिन चुनावी रणनीतिकार होने के बावजूद प्रशांत किशोर कई दलों के लिए चुनाव प्रचार करते दिख रहे हैं। वो यूपी में भी चुनाव प्रचार कर रहे थे विपक्ष के लिए, तो कहीं नतीजे सही आए तो कहीं सही नहीं आए। लेकिन इन दिनों बड़े-बड़े मुद्दे पर बड़ी-बड़ी राय रख रहे हैं प्रशांत किशोर। इससे ऐसे लगता है कि भाजपा और jdu के बीच फिर से खटपट बढ़ सकती है और फिर कहीं बिहार भाजपा जो है उस उल्टी सीधी डिमांड ना कर दे, nitish kumar के लिए मुश्किलें ना खड़ी कर दे, कई तरह के सवाल होंगे। अगर प्रशांत किशोर इतने आश्वस्त हैं कि बिहार विधानसभा में जो सीट शेयरिंग का आधार होता है, जो बेस होता है, जो जनता का जो मत होता है वो लोकसभा के हिसाब से अलग होता है, तो ऐसी स्थिति में क्या nitish kumar अकेले चलेंगे या जो उधर से न्योता मिलता है महागठबंधन की ओर से उस तरफ चले जाएंगे? तो ये जरूर रहेगा, क्योंकि ये आशंकाओं के बीज हैं। जब प्रशांत किशोर कोई बात कहते हैं तो nitish kumar देर सवेर मानते जरूर हैं। इसका ताजा उदाहरण आपके पास सीएए एनआरसी का है। तो प्रशांत किशोर की बातों में कितना दम होगा और nitish kumar के लिए या राहें वो कितनी आसान कर देंगे या NDA के लिए कितनी मुश्किल कर देंगे, तो या तो आने वाला चुनावी वक्त ही बताएगा। लेकिन जो फिलहाल प्रशांत किशोर ने बातें कही हैं उससे बिहार की सियासत एक बार फिर जोरों से गर्म हो सकती है और कई तरह के वाद विवाद खड़ा हो सकते हैं। nitish kumar को ऑफर मिल सकता है, बीजेपी हमलावर हो सकती है और भी साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। Beforeprint डॉट इन में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।